हम हिंदी साहित्य के इतिहास में भक्ति काल का इतिहास, भक्ति काल के इतिहास के अंतर्गत rambhakti kavya धारा में तुलसीदास जी की रचनाओं को विस्तार पूर्वक पढ़ रहे थे। ठीक है, आज हम तुलसीदास जी की रचना बरवैरामायण के विषय में पढ़ेंगे। बरवैरामायण रचना काल की अगर बात करें तो सोलह से बारह ईस्वी। रचनाकार है तुलसीदास जी। भाषा है अवधी, काव्य रूप है मुक्तक काव्य के रूप में इसको लिखा था तुलसीदास जी ने। विशेष तथ्य, उत्तरकांड में कवितावली की तरह, उत्तरकांड में कवितावली की तरह राम विषयक अन्य देवी देवता देवताओं विषयक बरवे हैं, मतलब ठीक है। उत्तरकांड में क्या है, कवितावली की तरह राम विषयक अन्य देवी देवताओं विषयक बरवे भी हैं इसमें, ठीक है। बरवैरामायण में मंगलाचरण नहीं है तथा सात सर्ग हैं। कितने? सात सर्ग हैं। रहीम मित्र तुलसीदास जी के, रहीम दास जी को तुलसीदास जी का मित्र माना जाता है। रहीम के बरवे नायिका भेद से प्रभावित है, मतलब बरवैरामायण रहीम दास जी की किससे प्रभावित है? बरवे नायिका भेद से प्रभावित है। रहीम दास जी की रचना है बरवे नायिका भेद, इससे प्रभावित है बरवैरामायण। इसमें उनहत्तर छंद हैं। कितने? उनहत्तर छंद हैं। सभी बरवे छंद हैं। सभी कौन से छंद हैं? बरवे छंद हैं। उनहत्तर छंद है लेकिन सभी बरवे छंद हैं। यह उन्नीस मात्राओं वाला सममात्रिक छंद है। कितनी? उन्नीस मात्राओं वाला सममात्रिक छंद है ये, जिसमें क्रम से उन्नीस व सात मात्राओं पर यति होती है। कितनी? उन्नीस व सात मात्राओं पर यति होती है। तो इसमें वह छंद, उस छंद का प्रयोग किया है तुलसीदास जी ने। तो ये हमने बरवैरामायण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य पढ़े हैं। पार्वती मंगल, यह भी तुलसीदास जी की प्रसिद्ध रचना है। ठीक है, रचना काल की अगर बात करें तो पंद्रह से बयासी ईस्वी है। रचनाकार है तुलसीदास जी। भाषा अवधी है। काव्य रूप है प्रबंध काव्य के रूप में लिखी गई है। प्रमुख तथ्य, इसमें शिव पार्वती विवाह का वर्णन है पार्वती मंगल में, जैसे कि इसके नाम से बोध रहा, बोध हो रहा है, लेकिन इसमें शिव और पार्वती के विवाह का वर्णन है। इसका आधार ग्रंथ, मतलब जो जिसे आधार मानकर इसको लिखा है तुलसीदास जी ने, तो वह है कुमार संभव। किसके? कालिदास जी द्वारा लिखा गया कुमार संभव, जो उनका एक, उनकी जो एक रचना है वह इसका तुलसीदास जी की पार्वती मंगल का आधार है।
प्रारंभ में मंगलाचरण और अंत में, मतलब रचना के प्रारंभ में मंगलाचरण है और अंत में स्वस्ति वाचन है का प्रयोग किया है तुलसीदास जी ने पार्वती मंगल में। एक सौ चौंसठ छंदों का प्रयोग है इसमें। एक सौ अड़तालीस अरुण या मंगल छंद, जिसमें अरुण या मंगल छंद में बीस मात्राओं ग्यारह, बीस मात्राओं ग्यारह व नौ पर यति, मतलब बीस मात्राएं हैं, ग्यारह मात्राओं के बाद विराम और नौ मात्राओं के बाद विराम है। ये यति का मतलब विराम है इसमें। हरि गीति का छंद, गीति का जो छंद होता है उसमें छब्बीस मात्राएं होती हैं और हरि गीति का में अट्ठाईस मात्राएं होती हैं। तो हरि गीति का छंद का प्रयोग किया है इसमें तुलसीदास जी ने। अट्ठाईस मात्राओं के बाद सोलह, सोलह मात्राओं पर विराम है, वे उसके बाद बारह पर इसमें यति होती है का मतलब है विराम है। नंबर नौ, जानकी मंगल, यह भी तुलसीदास जी की प्रमुख रचना है। ठीक है, रचना काल की अगर बात की जाए तो पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। ठीक, रचनाकार है तुलसीदास जी। भाषा है अवधी। काव्य का रूप पूछा जाता है तो क्या है? प्रबंध काव्य है, इसका प्रबंध रूप है। मुख्य तथ्य, राम व सीता के विवाह का वर्णन है जानकी मंगल में। जानकी सीता जी को ही कहा जाता है क्योंकि वे जनक की पुत्री थी। आधार है इसका, जानकी मंगल रचना का आधार क्या है? वाल्मीकि जी द्वारा लिखित रामायण है। प्रारंभ है मंगलाचरण से प्रारंभ होता है इस रचना का, इसका जानकी मंगल का। कुल छंदों की अगर बात की जाए तो दो सौ सोलह छंद हैं। एक सौ बानवे अरुण व चौबीस हरिगीति का छंद है इसमें। ठीक है, और इसमें क्या किया गया है कि आठ अरुण छंदों के बाद एक हरिगीति का के क्रम को अपनाया गया है। मतलब आठ अरुण छंदों के बाद एक हरिगीता का छंद के क्रम को अपनाया गया है इस रचना में। ठीक, रामलला न, रामलला नहचू नहचू, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, इन तीनों रचनाओं को जब लिखा तुलसीदास जी ने उस समय वे मिथिला की यात्रा पर थे। कहने का मतलब है मिथिला की यात्रा के समय इन्होंने तुलसीदास जी ने इन तीन रचनाओं को की रचना की, मतलब। ठीक है, तो ये हमने आज तुलसीदास जी की, मतलब इससे पूर्व तो हमने छह रचनाओं के विषय में पढ़ लिया था, आज हमने उनकी तीन प्रमुख रचनाओं के विषय में पढ़ा है। अब तीन और प्रसिद्ध रचनाएं रह गई, उसके बाद हमारा राम भक्ति काव्यधारा पूरा हो जाएगा, फिर हम पढ़ेंगे कृष्ण भक्ति काव्यधारा के विषय में।